हलो गाईज, वेलकम टू पूरी पड़ाई तो आज हम उपना HTML का वीडियो सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं HTML इंट्रोड़क्शन के साथ तो HTML होता क्या है एक्जेक्टली HTML स्टेंड फॉर हाइपर टेक्स मार्कप लेंग्वेज तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक तरीकी लेंग्वेज है तो यह कि मैं आपको एक्जाम्पल देता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा से और सुन में आएका यह किस तरीकी लेंग्वेज है अगर आपको कोई book लिखनी है एक तो आप उसे हिंदी में लिख सकते हैं English में लिख सकते हैं Spanish में लिख सकते हैं या फिर German में लिख सकते हैं या फिर किसी और language में लिख सकते हैं वैसे ही आपको एक website बनानी है तो आप html में लिख सकते हैं उसे, xml में लिख सकते हैं, php में लिख सकते हैं या फिर किसी और लेंग्वेज का यूज करके उसे बना सकते हैं तो अभी आपको थोड़ा सा समझ में आ रहा हो कि hypertext markup language जो होती है वो एक website बनाने के काम में आती है अगर हम कोई website देखें, जैसे कि एक example लेते हैं, यह आपको एक website है तो यह आपकी website है, उपर से नीचे था, अगर आप देखेंगे इस website तो को आपकी काफी सारी चीज़े आपको provide होंगी इसमें इसमें आपको text मिल जाएगा, यह text लिखा हुआ है, ठीक है, यह आपको animations मिल जाएंगे चलते हुए और आपको images मिल जाएंगे, इसमें logos मिल जाएंगे और आपको filling form भी मिल सकता है, और आपको videos मिल सकते हैं और audio मिल सकते हैं किसी website में और आप website में आपका एक page नहीं होता, इस website में काफी सारे pages होते हैं, just like हमने यहाँ पर click करा previous year question paper पर, तो आपका दूसरा page खुल गया, अगर हम फिर से इस पर click करेंगे, तो तीसरा page आपका खुल जाएगा, ऐसे काफी सारे pages होते हैं, तो हम website को define कर सकते हैं कि website is a collection of web pages, which contain the logos, images, videos, text, audios and many more things, तो यह तो हो गई आपकी एक website, कि website actually में होती क्या है, यह छोटा introduction था website का, अभी हम HTML का introduction ही देखते हैं, और थोड़ा सा देखते हैं कि hypertext क्यों लिखा हुआ, hypertext और markup language होती क्या है, तो सबसे पहले हमें already पता है कि HTML, hypertext markup language में text तो हमें पता है कि text क्या ह होता है, अभी हम देखते हैं कि hyper क्या होता है, इसमें hyper जो है hyper means होता है active, किसी जी active होना उसको हम hyper कहते हैं, और hypertext होता है active text, मैं आपको फिर से एक example देता हूँ, जिससे कि आपको active text के बारे में थोड़ा से और ज़्यादा जनकारी मिलेगी, अगर आप यहाँ पर देखें हूँ, तो मैं दूसरे पेच पर पहुच जाता हूँ, मतलब कि जो यह text लिखा हुआ है, यह समय पर active है, इस समय पर यह active है, तो इसे हम क्या कर सकते हैं, hypertext, इसको हम कहते हैं hypertext, ठीक है, अभी हम फिर से back आते हैं, hypertext हो गया यह, hypertext markup language आप किसे कहते हैं, markup language क्या होती है, markup language is a set of markup tags, सबसे पहले हमें पता हुची कि tags क्या होते हैं, इसके लिए मैं आपको example देता हूँ, जैसे आपका यह tag लिखे हुए, title और title, starting में title और ending में title जो लिखा हुआ है, वो क्या है, आपके tags है, अभी markup क्या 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 है, जैसे हमने बीच में क्या लिखा पूरी पड़ाई, यह आपका content है, इस content को आपने क्या करा है, starting के जो title है, और ending के title से markup कर दिया है, तो इसलिए इसे कहते हैं markup text, और काफी सारे text जैसे की markup language define करें गई है, markup language is a set of markup text, तो जिसमें की काफी सारे markup text होते हैं, उसको हम markup languages कहते हैं, तो अब यह आपको clearly define हो गया कि hyper text markup language किसे कहते हैं, और क्यों use होती है, तो next हम देखेंगे कि HTML syntax क्या होते हैं, और HTML की websites कैसे कैसे बनाई जाती है, तो तब तक के लिए good bye, thank you, your feedback is valuable for all, so please comment, like and share with your friends, thank you.